Hello everyone, welcome back to the YouTube digital classroom of Lalbagh Girls Intermediate College. मैं Mrs N Singh class 12 आपका चैप्टर चल रहा है राजा, किसान और नगर, जिसके अंतर्गत लास्ट वीडियो में आपने चंद्रगुप्त मौर्य के शासन प्रबंध के बारे में पढ़ा। इस वीडियो में आप सम्राट अशोक के बारे में पढ़ेंगे। सम्राट अशोक दूसरे मौर्य शासक बिंदुसार के पुत्र थे। इन्होंने दो सौ अड़सठ ईस्वी से लेकर 232 ईस्वी तक शासन किया। राष्ट्रीय एकता और साम्राज्य को अखंड बनाने के लिए अशोक ने अनेक कार्य किए, जिसके अंतर्गत अशोक ने संपूर्ण देश में एक केंद्रीकृत शासन तंत्र की स्थापना करके संपूर्ण मौर्य साम्राज्य को एक शासन के अधीन ला दिया। धार्मिक सहिष्णुता के लिए इन्होंने स्वयं बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था, परंतु उन्होंने अपनी प्रजा पर कभी शासक का धर्म मानने के लिए दबाव नहीं डाला। उन्होंने मानवता को परम धर्म माना था तथा अपनी प्रजा को अपने पुत्र के समान मानते हुए अनेक नैतिक और भौमिक उत्थान का प्रयास किया। सम्राट अशोक अपने अभिलेखों में एक भाषा और एक लिपि का प्रयोग किया। अभिलेखों में जन सामान्य की भाषा प्राकृत भाषा का प्रयोग किया गया और जिसकी लिपि ब्राह्मी लिपि थी। इस प्रकार इन्होंने संपूर्ण साम्राज्य को एकता के सूत्र में बांधने का प्रयास किया। अधिकांश अभिलेखों में प्राकृत भाषा एवं ब्राह्मी लिपि में उत्कीर्ण है, जबकि पश्चिमोत्तर भाग में प्राप्त अभिलेख आर्मेइक और यूनानी भाषा में उत्कीर्ण किए गए हैं। आर्मेइक और यूनानी लिपियों के अभिलेख अफगानिस्तान से प्राप्त हुए हैं। अशोक ने देवानाम प्रिय यानी देवताओं का प्रिय या प्रियदर्शी की उपाधियां धारण की थी। अभिलेखों में उनके विचारों, कलिंग युद्ध, हृदय परिवर्तन और प्रशासनिक सुधारों का वर्णन मिलता है। अशोक के स्तंभ के बारे में आप पढ़ेंगे कि अशोक के सारनाथ Singh स्तंभ को भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अपनाया है। यह भारतीयों की वीरता, एकता, प्रगति तथा उच्च आदर्शों का प्रतीक है। यह स्तंभ 250 ईस्वी पूर्व में बनवाया गया था। इसमें चार शेर, इसमें चार शेर और धर्म चक्र है। इसी प्रकार का स्तंभ सांची में भी बनवाया गया था। इसमें भी चार शेर हैं। वैशाली स्तंभ में केवल एक शेर है। यह बौद्ध मठ के पास बनवाया गया है। मौर्य साम्राज्य लगभग डेढ़ सौ साल तक सत्ता में रहा। मौर्य साम्राज्य की स्थापना से एक नए युग का प्रारंभ हुआ। इससे पूर्व का इतिहास प्रायः अंधकारपूर्ण था, जबकि मौर्य साम्राज्य की स्थापना से भारतीय इतिहास प्रकाशमान हो गया। बच्चों, आप नेक्स्ट टॉपिक आप पढ़ेंगे राजधर्म के नवीन सिद्धांत, जो दक्षिण के राजा और सरदार के बारे में। Thanks for watching.